हाई ये सब्सक्राइब थे तो न्यूर्टिकल चैनल पे, मेरा नाम है निताशा सिंग और आज हमारे पास आ गया है OPPO का OPPO F21 Pro जो कि कि ये हमारा 4G वाला वेरियंट है 5G वाला वेरियंट अभी नहीं आया जैसी वो आता है उसकी वी इंबॉक्सिंग आपको मिल जाएगी फटा फट से खोलते हैं डिवाइस को ये जो हमारा फोन है ये सेल्फी क्यामरा फोन है खोल के देखते हैं फटा फट से कैसा फोन है डिवाइस के बॉक्स को और सबसे पहले नज़र डालेंगे हम फोन पे ये रहा डिवाइस जो कि की बैक साइट से काफ़े इंटरोसिंग लग रहा है देखने में मेरे पास यहाँ पर है यह device orange color के अंदर, sunset orange color में और इसके price के अंदर में बात करूँ तो यह हमारा device आपको 23,000 रुपे के price में मिल जाता है 8 जी में 228 जी मिला विरेट फटा फिर्स इसको करती हूँ setup और आपको पताती हूँ कि phone के अंदर हमें क्या-क्या मिलता है और selfie camera हमारा कैसा है इस device के मैंने switch on कर लिया था, setup कर लिया था सबसे पहले बात कर लेते हैं में इस device के design के बारे में क्या कि मुझे action में देखने में काफी अच्छा लगा यहां पर device के अंदर में पस है sunset orange color जिसमें बहुत ही unique सी look यहां पर देखने को मिल रही है आपको back side में जो back panel में leather like feel मिलती है जो आप देख सकते हैं पूरा leather like आपको यहां पर देखने को मिल रहा है जिसमें आपके fingerprints भी नहीं आएंगे और device के अंदर यहां पर प्लास्टिक की framing आती है तो आपको इतना कोई solid नहीं लगए का device हाथ में लेगिन हाथ में hold करा हुआ होगा तो देखने में दूर से stylish काफी लग रहा है device तो look wise मुझे तो अच्छा लगा आप लो कमेंटे के जूरी बताना आपको कैसा लगा यहां पर डिवाइस को वेट है हमारा वह है 180 ग्राम का और size की में बात करो तो screen size है हमारा 6.4 से इंच का तो एक appropriate size है आप डिवाइस को एक हाल से easily hold कर सकते हैं यूज कर सकते हैं इसमें आपको problem यहां पर नहीं देखने को मिलेगी वैसे device के यहां पर हमारी आपस boxy design back एक फ्लाट है corners हमारे जो है वो बिलकुल आपको flat मिलते हैं मतलब जो boxy trend चल रहा है वो आपको यहां पर देखने को मिल रहा है इसमें device की look है वो हमारी काफी अच्छी लग़ी है इसके इलावा device की ports की में बात करूं तो नीचे की से आप देख सकते हैं हमें headphone jack मिल रहा है यह अच्छी चीज़ है साथ ही हमारा mic है साथ ही type c port है और उसके साथ है हमारी speakers इस device के अंदर आपको single speaker मिलता है अब यह चीज़ कुछ अच्छी नहीं लगी मतलब इस device के audio output के में बात करूं तो आपको इतना अच्छा सुनने को नहीं मिलेगा यहां पर क्या है कि 12,000 रुपे के budget से भी हमें जो phone मिलने शुरू होते हैं उनके अंदर पर dual speakers मिल जाते हैं तो यहां तो यार मिलना ही चाहिए था न अब एक जिस single speaker पर आपका हाथ लगा तब का experience जो है वो पूरा खराब हो जाएगा और आप सीन सकते हैं कि एक speaker की sound आपक को नहीं मिलती है और आप अपना memory card इसके अंदर डाल सकते हैं साथ ही आपको यहां पर 4G support मिलता है 5G support नहीं मिलता मैं दुबारा बता रही हूं और एक और चीज मैं प्लीज कंपनियों से request करना चाहूंगी box पे जो 5G वाला होता उस पर तो नाम के साथ ही 5G यहां पर तो ऐसे नो उनका भी पैसों को नुकसान हो जाता है मेरे इसाब से 4G भी mention कर देना चाहिए नाम के साथ ही इसके इलावा नीचे की साइड आप देख सकते हैं हमारे पस वाली प्रॉकर आते हैं बैक साइड में आपको यहां पर जो camera module मिलता है वो एकदम bold look में आ रहा है metallic सी group मिल रही है देखने में काफी अच्छा लग रहा है वैसे यहां पर हमारे पस triple camera slot आपको मिलता है 64 का main camera है 2 का microscope आये बताऊंगे जिसके बारे में और 2 का mono उसके साथ आप देख सकते है AI 64 sensor यहां पर mentioned है साथ है यह जो हमारा नीचे वाला camera है दो जो आपको बड़े देखने यह blink करती है यह continuously on रहती है यह आप अपने हिसाब से adjust कर सकते है settings में जाके अच्छा लगा मुझे यह effect देखने में आप लोग भी comment जरूर करना कैसा लगा इसके बाद दीचे की side है हमारे पस OPPO की badging front side में हमारे पस यहां पर selfie camera आता है जो main इस device का highlight है next उसी की बात करेंग selfie camera है हमारा 32 megapixel का उसके साथ है in display fingerprint scanner थोड़ा नीचे की side placed है तो आपको यहां पर दो हातों के इस्तेमाल करना पड़ेगा लेकिन काफी fastly हमारे device को unlock कर पा रहा है साथी device के इंदर face unlock भी मिलता है लेकिन वह हमारा कहीं भी देखो आप unlock कर लेता है तो उसको तो मैं recommend नहीं कर तो यह तो होगी हमारे device का interface अब बात कर लेते हैं जो सबसे important चीज है इस device की जो की है हमारा selfie camera इस device के अंदर आपको जो हमारे OPPO की Reno 7 Pro में जो 32 megapixel दा selfie camera मिला था IMX 709 वाला वही यहां पे मिल जाता है और आप देख सकते हैं कि आपकी जो selfies हैं वो काफी अच्छी आएंगे यहां पे क्या है कि washout से हो गई है पिक हमारी बिलकुल इसके इरावा आप अगर sun में भी पिक लेते हैं या आप भुके मोड में देखते हैं आपको काफी अच्छा education मिल जाता है colors काफी अच्छे पंची मिल रहे हैं appealing pics मिलती हैं और बहुत सारे filters मिल जाते हैं जिससे कि अभी करते हैं पहले हम back camera की बात कर लेते हैं back camera में मुझे setup तो बिलकुल अच्छा नहीं लगा 64 का main है उसके साथ 2 का microscope है 2 का mono है पहली बात ये 2 का mono तो में को लगता है useless camera इसकी जगा ultra wide यहां पे होना चाहिए था मतलब आज की date में देखा जाए तो ultra wide camera बहुत लोग को यूज किया है और उसके अंदर आप यहां पे देख सकते हो मेरे यहां पे nail paint लगाया हुआ है जिसके अंदर छोटे-छोटे glitters हैं लेकिन microscope वाला camera on करके बिलकुल पार्स ले जाके अगर आप click करेंगे तो आप देख सते हैं कि एक-एक जो मेरा यहां पे glitter है उसकी पूर यहां पे आपको company दी है तो आप enjoy कर सकते हैं इसके इलावा 64 वाला जो हमारा main camera है उसके अंदर आप देख सकते हैं कि यहां पे आपको detailing काफी अच्छी देखने को मिल जाती है आप देख सकते हैं पिक के अंदर आपको dynamic range भी अच्छी देखने को मिल रही है highs and lows की अगर मैं struggle करता है मतलब यहां पी क्या है back side में light थी तो वहां पे इसे मुझे कभी dark कर दिया मेरे skin tone को maintain नी कर पाया कभी light कर रखा मतलब यहां पे थोड़े सी background में light हो तो दिक्कत आ रही है वनना बाकी देखा जाए तो bookie mode में normally जो मैंने pick ली वहां ठीक था और उसके इलावा 64 वा आप इस device के अंदर 4K video recording नहीं कर सकते है ना ही back से कर सकते हो ना ही front से कर सकते हो यह चीज़ मुझे ठीक नहीं लगी लेकिन दिक्कत और यहां बढ़ गए कि आप back में full HD में 60 fps पे भी shot नहीं ले सकते हो आपको 30 fps पे ही लेना पड़ेगा front and back दोनों में ही तो यहां पे video ग् budget में मुझे लगता है 4K मिलना चाहिए था यहां पर थोड़ी अच्छी हम video ले सकते है आप देख सकते है video quality आपके सामने है लेकिन मैं इसको एक्ट्व में वीडियो ग्राफिक के लिए recommend आपको नहीं करूँगी ना ही front से ना ही back से मतलब front के अंदर देखा जातों यहां प पर performance मिलती है वो मतलब कापी खराब मिलती है यहां पर हमारा जो प्रोसेसर है वो है Qualcomm Snapdragon 680 उसके साथ आपको Colors OS का interface मिलता है जो कि बेस हमारे Android 12 पर अब यहां पर कहीं लोगों को लगता है कि यह जो हमारा प्रोसेसर है ना यह जो snapdragon का हमारा 720 और 732 है उसके बराबर के कि आपको device के अंदर action में जो performance मिल रही है वो अच्छी नहीं है budget के हिसाब से below average आपको यहां पर performance मिलती है और मैं आपको बताओ यह OPPO का ही जो sub brand है Realme उसका यह जो device है हमारा Realme 9i इस device के अंदर जो कि कि आपको 11,000 उपर की price में मिल रहा है आज की date में उस device के अंदर और म आपका सेम है मतलब मुझे यह justify नहीं लगता जो आपका ही sub brand दे रहा है 11,000 उपे में जो processor वो आप 23,000 उपर उसके कैसे ले सकते हो मतलब यहां पर आपको जो performance बिल रही है budget के साब से वो बिलकुल भी justified नहीं है बहुत ही ज़दा खराब है आप अगर मैं मतलब अब इस device के हमें जो settings मिल रही है smooth graphics के medium frame rate पे जिसको अब balance graphics के medium frame rate तक ले जा सकते हो highest तक ले जाना हो तो यह यह gaming को performance थोड़ी होई 23,000 उपे के price में हमें काफी अच्छी performance मिल जाती इस budget में इसके लाब है से throttling मुझे बिलकुल भी देखने को नहीं मिली इस device में 89% स्कोर आया और storage के बात करो तो UFS 2.2K storage है LPDDR4X की RAM है जिसके result आप देख सकते हैं आपके सामने है 980 के असपस हमारी read speed आई है और 800 के असपस हमारी write speed आई है लेगन performance के साथ से यह device मुझे बिलकुल भी अच्छा नहीं लगा below average है तो performance में आपको मज़ा नहीं आएगा इसके लाब अगर मैं इसके इसके बारे में तो यहां पे हमें 6.43-inch का डिस्पले मिलता है एमूलिट डिस्पले है 90 Hz के रिफ्रेश रेट के साथ आप यहां पे देख सकते हैं कि इस्पले के अदर सबसे पहले आपको बीज़स कम मिलते हैं लेकिन चिन साहे हमारी थोड़ी थेक निकल के यहां साथ ही 90Hz refresh rate आपको जो मिलता है मतलब अब OPPO तो यार अपने 300,000 रुपे के बजट में 90Hz ही देता है तो यहां 120 रोड़ी देता है यहां भी 90 सही आपको काम चलाना पड़ेगा इसके इलावा वैसे जो एमुलेट डिस्पले यहां पर हमें मिलता है इसके इंदर आप मुवी सबसे देखा जाओ तो आपको OQ के वाला ही एमुलेट डिस्पले यहां पर मिलता है हाला कि testing करके मैं review में exactly आपको बताऊंगी कि actual में कहां stand करता है इसका डिस्पले हमारा और कैसी performance आपको actual में मिलती है तो review का वेट जरूर करिएगा इसके इलावाद ड्वास के अगर मैं 33W का fast charger मिल जाता है साथ ही है हमारी type A to C वारी cable उसके साथ है हमारी ejection pin कुछ documents और साथ ही है हमारा back case यह था हमारे device OPPO का F21 Pro जो कि वैसी देखा चाए तो मुझे device इतना वर्थ नहीं लगा मतलब आपको इस device के अंदर selfie camera मिलता है लेकिन आप वीडियो नहीं ले सकते हैं 4G मिलता है 5G आपको support नहीं मिलता back camera से आपको यहां पर ultra wide नहीं मिलता performance काफी खराब मिलती है device की आप आपको यहां पर display अच्छा मिलता है लेकिन audio output अच्छा दी मिलता लुक अच्छी है device की बस मतलब वही वाली बात है कि इस device के आप लुक अच्छी मिल रही है selfie pics अच्छी मिल रही है display अच्छा मिल रहा है तो यही बात है अगर आप consider करना चाहें तो comment करके मुझे जरूर ब तो भी ठीक था हम कह सकते थे कि completely एक camera device है या selfie camera device है हर चेक पर छोटी-छोटी-छोटी-छोटी-छोटी-चीज़ हमारी है जो दिक्कत वाली है तो उसे साब से device मुझे वर्थ नहीं लगा आप लोग comment करके जुरूर बताना कि आपको क्या लगता है मतलब आप इस phone को review मेरे ही channel पर so I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया है तो वीडियो को like and share जरूर करें